HELLO ALL, कैसे हो आप सब? I hope सब बढ़िया होंगे। तो आज की रीडिंग में हम करने वाले हैं, देखेंगे हम आज की इस रीडिंग में कि AAP DONO ka FUTURE एक दूसरे के साथ में कैसा है, ठीक है। तो ये हमारा रीडिंग का आज का टॉपिक है, ठीक। और रीडिंग मैं करूँगी, देखूँगी कि आप दोनों, ठीक है, आप दोनों की, आप दोनों की अगर शादी होती है तो आप दोनों का फ्यूचर कैसा होगा, क्या होगा, है ना। सो, ये हमारा रीडिंग का आज का टॉपिक रहने वाला है। ओके, सो चलो फिर स्टार्ट करते हैं आज की अपनी ये रीडिंग। इसके साथ ही बता दूं कि जिनको भी एक्यूरेट रीडिंग चाहिए, पाम रीडिंग, जिनको भी एक्यूरेट रीडिंग, कुंडली रीडिंग चाहिए, जिनको भी Tarot reading चाहिए, तो वो लोग कांटेक्ट कर सकते हैं दिए गए व्हाट्सअप नंबर पे, ठीक है। एक्यूरेट, एक्यूरेट मतलब कि जो राइट है, जो होने ही वाला है या जो हुआ है, ठीक है, वही आपको बताया जाता है, वही होता है एक्यूरेट, ठीक है। तो जिनको भी मुझसे रीडिंग लेनी है वो कांटेक्ट कर सकते हैं दिए गए व्हाट्सअप नंबर पे, ठीक है। और आप सबसे, अ, जो है, अ, मैं जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है उनका तो बहुत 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 शुक्रिया। मैं उनके लिए प्रे करूँगी कि उनका रियूनियन जल्दी हो जाए और उनके लिए मैं, अ, ब्लेसिंग्स हमेशा, अ, ये करती हूँ, क्योंकि मेरे चैनल को उन्होंने सब्सक्राइब किया है और मुझे सपोर्ट करते आए हैं, तो मेरी ब्लेसिंग्स और मेरा सपोर्ट उनके साथ भी है। और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उनको भी चाहूँगी कि वो लोग भी सब्सक्राइब कर लीजिए आप लोग, ताकि मैं आपके भी नाम को रीड करके आपके, अ, लिए जो है प्रे कर सकूँ, ठीक है। तो जो लोग भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं सो उनके पास मेरी ब्लेसिंग्स तो नहीं पहुंचती हैं, क्योंकि मैं लिस्ट देखती हूँ जिन्होंने भी सब्सक्राइब किया है उनका, ठीक है। तो उनके लिए मैं प्रे करती हूँ और हमेशा करूँगी। सो आप लोगों ने नहीं किया है तो आप लोग भी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आप भी मेरे फैमिली के एक मेंबर बनेंगे और मुझे भी अच्छा लगेगा, मेरी विशेज़ आप सबके साथ जाएंगी। सो चलो फिर करते हैं रीडिंग को स्टार्ट, ठीक है। स्टोन बुकिंग के लिए आप लोग, अ, कांटेक्ट कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, कांटेक्ट कीजिए। और, अ, स्टोन, अ, जो है, अ, ये ब्रेसलेट, ठीक है ना, ये ब्रेसलेट की बुकिंग हो रही है। सो जिनको भी ये ब्रेसलेट चाहिए वो कांटेक्ट कर सकते हैं। लव लाइफ के लिए है ये ब्रेसलेट, ठीक है, और फाइनेंस के लिए है, करियर के लिए है, स्टडी के लिए है। सो ये ब्रेसलेट आप उसके लिए यूज़ कर सकते हैं, ठीक। सो चलो फिर करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। प्लीज़ गाइड कीजिए।
प्लीज़ गाइड कीजिए। चलो मैं कार्ड को निकाल रही हूँ, AAP DONO KA FUTURE। ये मैं आपके पर्सन के लिए मैंने कार्ड निकाला है, ठीक, और इधर मैं आपके लिए कार्ड निकाल रही हूँ, ठीक। ओके, फोर फाइव कार्ड्स हो गए। चलो क्वीन ऑफ पेंटिकल्स है अभी फ़िलहाल, ठीक। अब देखते हैं कि दोनों एक दूसरे के लिए क्या फील करोगे। म्यूचुअल, म्यूचुअल फीलिंग भी देखना ज़रूरी है, है ना। सो थ्री कार्ड्स हो गए। Bottom of the deck, wow, six of cups. दोनों एक दूसरे, दोनों को एक दूसरे के साथ जो है ना बहुत बहुत अच्छा लगेगा। दोनों एक दूसरे के साथ बहुत हैप्पी रहोगे, बहुत खुश रह, रहोगे, जहाँ भी रहोगे, है ना, एक दूसरे की चाहत रहेगी। ऐसा लगेगा जैसे कि आ, आपके शरीर का ही कोई वो हिस्सा है, ठीक। जब भी आप अपने पर्सन से दूर रहोगे तो आपको लगेगा कि अरे, मतलब कि ना आपका मन लगेगा ना आपके पर्सन का मन लगेगा, दोनों में से किसी का मन नहीं लगने वाला है। आपके पर्सन ऐसा फील करेंगे आपके लिए, ठीक ना। यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि हाँ, ये पर्सन की फीलिंग्स ऐसी रहने वाली हैं, ठीक, और आपकी भी रहेंगी। आप दोनों एक दूसरे से अलग नहीं रह पाएंगे, ओके। सो यहाँ पे ऐसा मुझे दिख रहा है। चलो बात करते हैं। पहले मैं आपके कार्ड, आपके लिए कार्ड्स देख रही हूँ कि क्या कार्ड्स हैं। सो मेरे पास है मेरे, अ, यहाँ पे queen of knight of wands, king of pentacles, six of wands, ace of swords and king of swords. यहाँ पे है ace of cups, six of swords, two of wands, eight of cups, the hanged man. ठीक, ये है। अब म्यूचुअल क्या है? The moon, ten of cups, temperance. ठीक, सो कार्ड आपको अच्छे से दिख रहे हैं। अब कार्ड आपको अच्छे से दिख भी रहे हैं और मैं समझ भी पा रही हूँ कि आपको, है ना, आ, दिख रहा है क्लियरली अच्छे तरीके से। एक मिनट, चलो अब ठीक है। तो यहाँ पे देखो कार्ड्स क्लियरली मुझे बता रहे हैं कि आपके जो कार्ड्स हैं, पहले तो आ, मैं देख पा रही हूँ कि आपके जो पर्सन है यहाँ पे, आपके पर्सन को क्या फील होगा। तो देखो आपके पर्सन कभी-कभी जो है ना, आप जो है कभी-कभी इनको आ, एक कहते हैं ना कि जैसे कि किसी कभी परेशान रहेंगे ये पर्सन, ठीक, कभी ये उदास रहेंगे किसी कारण से, किसी कारण से आप दोनों के बीच में यहाँ पे उदासी आएगी, आपके पर्सन उदास रहेंगे, तो ये पर्सन आपसे बात करना चाहेंगे, ठीक। यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि ये पर्सन आपसे बात करना चाहेंगे। एट ऑफ कप्स की एनर्जी है, यानी कि वो जो, वो जो दर्द होगा, वो जो तकलीफ़ होगी, वो जो टेंशन होगा, इससे बाहर निकल के, है ना, ये आपसे बात करना चाहेंगे। इनको अच्छा लगेगा, इनको अच्छा लगेगा क्योंकि आपके साथ इनको जो कनेक्शन है वो सोलमेट कनेक्शन फील होगा, टोटली सोलमेट कनेक्शन फील होगा इनको, ठीक। और यहाँ पे दिख, देख पा रही हूँ कि कुछ ऐसे चीज़ें भी होंगी इनकी लाइफ में, कुछ ऐसी भी सिचुएशंस आएंगी जहाँ पे इनको एक्शन लेने की ज़रूरत होगी, जहाँ पे इनको आगे बढ़ने की ज़रूरत होगी, जहाँ पे इनको डिसीज़न लेना होगा, वहाँ पे ये पर्सन नहीं ले पाएंगे, तो ये आपकी हेल्प लेंगे, ठीक। यहाँ पे दिख रहा है कि ये आपकी हेल्प लेंगे क्योंकि, क्योंकि आपके साथ जो इनका कनेक्शन है वो सोलमेट कनेक्शन है और आप भी इनकी बखूबी से हेल्प करेंगे, ठीक। यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि आपके पर्सन उस स्टक सी एनर्जी से, यानी कि जो डिसीज़न नहीं ले पाएंगे उस एनर्जी से बाहर निकलने के लिए, है ना, ये यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। यानी कि ये जो है आपकी हेल्प लेने वाले हैं, ठीक। यहाँ पे ऐसा भी दिख रहा है जैसे कि इनके कुछ सपने होंगे, कुछ ख्वाहिशें होंगी, आपके साथ ये दुनिया को घूमना चाहेंगे, ठीक है, पूरा वर्ल्ड टूर पे जाना चाहेंगे आपके साथ। यहाँ पे इनकी ख्वाहिशें ऐसी रहने वाली हैं। आप दोनों का कनेक्शन अगर देखा जाए तो इनके साथ जो है आपका कनेक्शन मैं देख पा रही हूँ कि देखो आप दोनों जो है ना, कहते हैं ना कि दिया बाती है ना, तो बिना दिए के जो है बाती नहीं जल सकती और बाती के बिना जो है ना वो दिया नहीं होता है ना। तो वही है कि दिया और बाती है ना। और यही है कि आपके पर्सन का दिख रहा है टू ऑफ वैंड्स के कार्ड से कि आपके साथ पूरा वर्ल्ड घूमना चाहते हैं, इनके सपने हैं वो सजाना चाहते हैं आपके साथ। ये पर्सन के साथ आपका रिलेशन जो है इतना अच्छा रहेगा कि आप वर्ल्ड टूर पे जाओगे, ठीक है, कहीं ना कहीं आउट ऑफ कंट्री घूमने के लिए जाओगे, क्योंकि यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है, ठीक है। सिक्स ऑफ सॉर्ड्स का भी कार्ड है, एकदम से जाओगे। देखो ये जो है आपके पर्सन जो है आपको शादी के बाद अपने मायके नहीं रहने देने वाले हैं, ये पर्सन आपको अपने साथ रखेंगे, ठीक। आपको एक पल के लिए भी इनसे दूर जाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। एस ऑफ कप्स का कार्ड है, ये पर्सन आपके पास जितना कंफर्टेबल फील करेंगे, जितना वो प्यार, जितना वो लविंग, जितना वो केयरिंग मतलब फील करेंगे आपके साथ। आप इतना लविंग हो, आपने इतना केयरिंग हो, इतना फील करेंगे कि ये किसी और के बारे में सोचेंगे भी नहीं, ठीक। और काफ़ी इमोशनल भी होंगे। शादी के बाद जो है ये आपको, आपसे इमोशनली कनेक्ट हो जाएंगे, ठीक। आपके साथ बहुत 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 सपने देखने वाले हैं ये पर्सन, ठीक। यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ और यहाँ पे देख पा रही हूँ कि हाँ आप लोग हमेशा जो है ना टूर करते रहोगे, यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ, है ना। कुछ ना कुछ आपकी लाइफ में स्पेशल होता रहेगा। आपके पर्सन के सपने बहुत ज़्यादा हैं, ठीक। तो यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ आपके जो आपके लिए मैं देखूँ तो आपका यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि आप भी बहुत इंजॉय करने वाले हो। देख लो यहाँ पे फोर ऑफ वैंड्स का कार्ड है। आप तो एकदम से लगेगा कि हाँ आपकी ज़िंदगी में ईश्वर, आपके ज़िंदगी में ईश्वर ने सारी खुशियाँ ही डाल दी। देख रहे हो कितना खुश है ये, कितनी खुश है ये, है ना, कितनी ज़्यादा खुश है। <laughs> तो वैसे ही खुश रहोगे आप इनसे शादी करने के बाद। यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि आपको वो सक्सेस मिल जाएगी जो आपको अपनी ज़िंदगी में सक्सेस चाहिए, अपनी लाइफ में जो सक्सेस चाहिए, अपने पर्सन के साथ जो सक्सेस चाहिए, वो आपको मैं मिलते हुए देख रही हूँ। यहाँ पे जो है आपके सपने जो है ना यहाँ पे फुलफ़िल होते हुए देख रही हूँ। बहुत टाइम से आप लाइफ के सपने देख रहे थे कि हम दोनों साथ रहते, हम दोनों की शादी होती, हम दोनों एक दूसरे के साथ होते और हमारा जीवन ऐसा होता, तो वो सारे सपने मुझे कंप्लीट होते हुए दिख रहे हैं। आपके पर्सन एक बिजनेसमैन हो सकते हैं या बहुत ही अच्छी जॉब है ना होगी इनकी। थोड़ा रूड भी बहुत होंगे ये, ठीक है, रूड भी, ज़िद्दी तो एक नंबर के होंगे आपके पर्सन, और ईगो तो कूट कूट के भरा है, इसमें कोई कमी नहीं है। इसके साथ ही दिख रहा है कि ये पर्सन दूरदर्शी होंगे, यानी कि आपके मन में क्या चल रहा है ये बता देंगे, लेकिन इनके मन में क्या चल रहा है, इनकी फीलिंग्स क्या हैं, ये आप नहीं जान पाओगे, क्योंकि आपके लिए वो बहुत मुश्किल होगा। आप बहुत सोचोगे, बहुत कुछ सोचोगे, लेकिन आपको समझ में नहीं आएगा इस पर्सन की इंटेंशन, इस पर्सन की चाहत, है ना, नहीं समझ पाओगे। किंग ऑफ पेंटिकल्स क्लियरली दिख रहा है कि ये पर्सन किंग ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी में है, यानी कि ये पर्सन जो है आपको लेकर, ठीक है, आपको लेकर के बहुत सपने देखने वाले हैं और आप भी सपने देखने वाले हो। आप अपने पर्सन के साथ, आप अपने पर्सन के पैसे बचाओगे। ऐसा नहीं है कि आप खर्चीले होगे और इनके सारे पैसे उड़ा जाओगे, है ना, तो ऐसा नहीं है। हाँ, कभी-कभी ऐसा है कि आप ज़्यादा खर्चा करोगे तो आपके पर्सन थोड़ा सा आपको बोल ज़रूर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे क्या है ना कि इनकी एनर्जी है वैसे कि हाँ ज़्यादा नहीं करो, है ना, अपने फ्यूचर के बारे में सोचना, फ्यूचर को लेकर के सोचना, सो ये भी अच्छा है, ठीक। तो यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि ऐसी है, हाँ, अब हम बात करते हैं कि म्यूचुअल फीलिंग क्या रहेगी। दोनों को एक दूसरे के खोने का डर रहेगा फ्यूचर में, ठीक है। आप दोनों की शादी हो जाएगी, अब दोनों को एक दूसरे के खोने का डर रहेगा, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा मुझे दिख रहा है कि किसी तीसरे के आने की वजह से, ठीक है, थोड़ा सा आपका भी ट्रस्ट डगमगाएगा, थोड़ा सा आपके पर्सन का भी ट्रस्ट डगमगाएगा, ठीक है। लेकिन ये ट्रस्ट जो है यहाँ पे जो ट्रस्ट इशूज़ है ये पल भर के लिए ही होगा, ठीक, क्योंकि यहाँ पे हैप्पी फैमिली और टेम्परेंस, आप दोनों एक दूसरे को बैलेंस कर लोगे, आप दोनों एक दूसरे को जो है ना बैलेंस करना काफ़ी अच्छे से जान जाओगे। आप दोनों का मुझे नज़र आ रहा है कि हाँ, आप दोनों एक दूसरे को बहुत अच्छे तरीके से बैलेंस करना समझ जाओगे, ठीक है। तो ये जो ट्रस्ट इशूज़ है, कोई तीसरा आके आप दोनों के बीच में जो आप दोनों के दिल में डर डालेगा, वो वो सारे डर जो है ख़त्म होता हुआ मुझे नज़र आ रहा है और आप दोनों की एक हैप्पी फैमिली मैं देख पा रही हूँ। आफ्टर मैरिज आप दोनों एक दूसरे के साथ खुश रहने वाले हो, आपके पर्सन तो आपको वर्ल्ड टूर करवाने वाले हैं, ठीक है। सो उसके लिए भी तैयार रहो। <laughs> वर्ल्ड टूर करना है ना आपको, हम्म, सो तैयार रहो आप। चलो देख लेते हैं और कार्ड्स निकालते हैं। ओके, ये आपके लिए, आपके पर्सन के लिए, गॉसिप, सोलमेट। मैंने कहा ना कि सोलमेट आपके पर्सन को फील होगा। ग्रिफ, ओके, प्रिसर्वेरेंस, ठीक है, चलो ठीक है। रिजेक्शन, डर रहेगा, ठीक है, आप दोनों को एक दूसरे के खोने का डर रहेगा, ठीक ना। यहाँ पे क्लियर कार्ड्स है कि आप दोनों ही एक दूसरे को खोना नहीं चाहोगे, आप दोनों को हमेशा डर रहेगा कहीं कुछ ना हो जाए, कहीं कुछ ना हो जाए, कहीं कुछ ना हो जाए, अच्छा तो हो, होगा ना, अच्छा तो होगा ना, हमारी फैमिली, हमारी, हमारी लाइफ अच्छी तो होगी ना। तो थोड़ा सा मुझे इनसिक्योर फील होता हुआ दिख रहा है आपको। यहाँ पे मैंने थ्री कार्ड्स निकाले हैं, ठीक, जो कि मैं रख रही हूँ। ओके, सो यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि आफ्टर मैरिज, ठीक है, आफ्टर मैरिज आपका आ, सबसे पहले तो दिख रहा है कि हाँ, हाँ आप दोनों बहुत खुश रहोगे और बहुत ही अच्छी एनर्जी आई है यहाँ पे, जो कि क्लियरली दिख बता रही है कि हाँ आपके पर्सन के साथ जो है आपका रिलेशन काफ़ी अच्छा जाएगा। लेकिन इसके साथ ही मैं देख पा रही हूँ कि आपके आ, आपको थोड़ा सा मैं इस इस चीज़ों से गुजरते हुए दिख पा रही हूँ, जैसे कि आ, आपको आपको जो है ना आ, हम्म, आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गई, गॉसिप का कार्ड है ना, तो कुछ लोग हो सकते हैं जो आपके बारे में गॉसिप करें, इनके घर वाले ही हो सकते हैं जो आपके बारे में गॉसिप करें, इनके कान भरे, इनको बताए कि हाँ ये वो तो ऐसा है, वो तो वैसी है, है ना। कुछ लोगों की आदत होती है अच्छे अच्छी चीज़ों को भी जो है ना वो लोग नुक्स निकाल देते हैं। तो वही होता है कि अच्छे अच्छे लोगों को भी जो है ना ये लोग रिजेक्ट करते हैं, इनकी वजह से जो है ना प्रॉब्लम्स आती हैं। मुझे दिख रहा है कि अगर आपका डांस का शौक़ है तो ये शादी के बाद कंप्लीट होने वाला है आपका ये डांस का शौक़, ठीक है। आपको जो है कमिटमेंट मिलेगी, यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि कमिटमेंट मिलेगी, ठीक है। आपकी जो है वैल्यू आपके पर्सन करेंगे, आपकी रिस्पेक्ट करेंगे, क्योंकि आप बहुत ही ईमानदार पर्सन रहेंगी, ठीक। यहाँ पे आप बहुत ही इमोशनल रहेंगी, यहाँ पे मुझे यही नज़र आ रहा है, ठीक है। जो मुझे दिख रहा है कि हाँ आपके जो पर्सन हैं आपको बहुत लव करेंगे। और देखो क्या होता है, कभी कभी जो होता है ना कि हाँ उदास हो जाता है, हर कोई उदास होता है, मैं आप, है ना, हर कोई, ठीक। तो यहाँ पे मुझे यही नज़र आ रहा है कि देखो उदासी तो रहेगी, बट ठीक है, कभी-कभी होता है कि हाँ अपनी लाइफ में हर किसी को ज़रूरी नहीं कि सारी खुशियाँ ही मिले, सारी खुशियाँ ही मिले, है ना। तो वही है कि थोड़ा सा मुझे दर्द और तकलीफ़ मिलते हुए दिख रहा है, बट कोई नहीं, सारी चीज़ें जो है ना यहाँ पे नॉर्मल हो जाएंगी। यहाँ पे दिख रहा है कि हाँ आप बहुत अच्छे पर्सन हो, ठीक। यहाँ पे आपके, आपके दुख में भी आपके पर्सन आपका साथ देंगे, आपकी तकलीफ़ में भी आपके पर्सन आपका साथ देंगे और आप भी इनका साथ दोगे, ठीक है। ये पर्सन अपने आप को बहुत लकी समझेंगे क्योंकि आप इनके सोलमेट हो, आप जो है इनके साथ जो कनेक्शन बनाओगे वो काफ़ी अच्छा कनेक्शन रहेगा, ठीक है। और यहाँ पे सक्सेस की हमेशा जो है चाहत रहेगी आपके पर्सन को, ठीक। आप उनको इस तरीके से मोटिवेट करोगे कि इनके अंदर ना चाहते हुए भी ये जो है ना पर्सन सक्सेस हो जाएंगे। देखो आपके पर्सन कभी भी टेंशन में हो तो ये पर्सन आपसे सलाह मशवरा, मैंने पहले भी कहा कि लेने की कोशिश करेंगे और उस वक्त इनको लगेगा कि हाँ ये इनका जो टेंशन है, इनका इनका लगभग नब्बे परसेंट टेंशन जो है ना ख़त्म हो जाएगा आपसे डिस्कस करके अपने प्रॉब्लम को, ठीक। लेकिन अपने आप को थोड़ा सिक्योर बनाना अपने रिलेशनशिप में, ठीक है। किसी और को आने मत देना, चाहे आपकी फैमिली हो, इनकी फैमिली हो, किसी तीसरे को एंटर मत करने देना जिससे आपका रिलेशनशिप ख़राब हो, ठीक। तो यहाँ पे तो मुझे दिख रहा है कि कुछ अच्छे भी हैं, कुछ बुरे भी हैं, तो कोई दिक्कत नहीं, हमें पॉजिटिव से पूरी मजबूती के साथ जो है ना आ, इस आ, मतलब कि जो भी हमारे सामने सिचुएशन आए उससे लड़ना होता है, ठीक। तो मैं आपको यही कहूँगी कि पूरी पॉजिटिव एनर्जी के साथ रहो, ओके। सो जल्दी से ये ब्रेसलेट आप लोग बुक कर लीजिए जिनको भी बुक करना है, ठीक है। परसों से बुकिंग इसकी बंद हो जाएगी I think, और कुछ दिनों के बाद खुलेगी फिर इसकी बुकिंग। तो आ, कल भर परसों भर आपको टाइम है, आपके पास टाइम है। इसके बाद आ, पता नहीं स्टॉक कब आएगा कब नहीं, ठीक है। तो आप बुकिंग करवा सकते हो इसकी, ठीक। सो ये रही आज की रीडिंग, मिलते हैं अगली रीडिंग में।
तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। Bye bye.